हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका अपने परिवार pvrstudy में। आ जाओ जल्दी से, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। चलिए, जैसे कि आप जानते हैं कि हर दिन रात्रि के आठ बजे ये क्लास होती है। कितना बजे से होती है भैया? रात्रि के आठ बजे से होती है। तो आज भी हम रात्रि के आठ बजे से शुरू कर चुके हैं आपकी क्लास। आ, तो जल्दी से आ जाओ फटाफट, हम लोग क्वेश्चन लेके आए हुए हैं आपके लिए जो भी है। आ, कल हमने कुछ क्वेश्चन आपको पढ़ाए थे और आपने देख भी लिए थे जी। विजय कुमार जी जुड़ चुके हैं, संध्या सिंह, आ, मुकेश, प्रियांशु, अंकिता और कौन है भाई, मनीष और हितेश जैन जी, बिल्कुल। चलिए ठीक है, तो हम क्वेश्चन पे आते हैं, आ, सीधा सीधा पॉइंट पे आते हैं। मेन क्वेश्चन नंबर देखिए, पहला क्या है, वो इधर वाली लाइट नहीं जल रही है, वो उधर की लाइट जला दो अखिलेश, ये बड़ी वाली। चलो देखो क्वेश्चन नंबर पहला क्या है, ध्यान दो इधर साइड में। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, six upon five zero fifty, ये सब यूपी टेट में पूछे गए सवाल हैं। इक्वल अंडर रूट है इसमें और ये है दो सौ, तो कह रहा फिर अंडर रूट का मान क्या होगा। चलो आप लोग कमेंट करोगे क्या? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। पहला ऑप्शन है तीन सौ छिहत्तर होगा, दूसरा है पाँच सौ छिहत्तर, तीसरा है ट्वेंटी फोर, चौथा है नॉट, इनमें से कोई नहीं। कोशिश करेंगे आप लोग। यार ये मुझे लग रहा है यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं दिया क्या? चलो ठीक है, मैं पढ़ाऊंगा तो है, चाहे कोई जुड़े या ना जुड़े। आप ध्यान दीजिए, आप लोग कोशिश करिए इसमें क्या करना है, ट्राई करिए। देखो बहुत सिंपल है ये, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। आवाज़ एकदम क्लियर है? हाँ ठीक है, एकदम मस्त है। चलो तो देखो इसको हम इधर साइड में लिख लेंगे और ऐसे क्रॉस मल्टीपल करेंगे, चूंकि हमें ट्रिक लगाना है यहाँ पे, जल्दी से जल्दी हल करना है। तो बेसिक तो हल नहीं करना है कि हम आपको बताएं कैसे कैसे का होगा। <coughs> तिरछा गुणा कर दोगे तो ये पचास गुणे अंडर रूट में क्वेश्चन मार्क आएगा बच्चा, और ये बराबर हो जाएगा छः गुणा दो सौ। हाँ कितना हो जाएगा, छः गुणा दो सौ। ठीक है, इतना ठीक है ना। आगे क्या करोगे, आ, संध्या सिंह ठीक है, बिल्कुल कोशिश करते रहिए, अच्छी बात है, आप लोग ट्राई करते रहिए। यहाँ से अंडर रूट बराबर निकालोगे भाई छः का गुणा किसमें हो रहा है? दो सौ में हो रहा है और पचास का उसमें हो रहा है ना। तो अंडर रूट बराबर निकालोगे तो क्या आएगा बताओ, क्या आएगा भाई? अंडर रूट बराबर छः गुणे दो सौ बटा पचास आएगा, चूंकि इधर गुणा में इधर जाएगा ये भाग में हो जाएगा, ठीक है भाई। ये अलग अलग क्या बता रहे हो यार, कोई बारह सौ बता रहा है, कोई अठारह सौ बता रहे हो, ऐसे कैसे काम चलेगा? हाँ मैं इसमें कमेंट देख रहा हूँ। हल कर लो इसको, काट दो पचास से, आपको पता है पचास चौके सौ, तो ये कितना आएगा? अंडर रूट क्वेश्चन मार्क में आएगा बच्चा चौबीस, और अंडर रूट का चिन्ह हमें हटाना होगा। संध्या जी बिल्कुल चौबीस आएगा, लेकिन अंडर रूट के अंदर क्वेश्चन मार्क है तब चौबीस आएगा, लेकिन हमें सिर्फ क्वेश्चन मार्क का मान बताना है, अंडर रूट का नहीं बताना है। तो दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो क्वेश्चन मार्क बराबर चौबीस का वर्ग पाँच सौ छिहत्तर होगा। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी सही होगा। समझ में आया ना? अगर हमें अंडर रूट का मान निकालना होता, अंडर रूट के अंदर क्वेश्चन मार्क, तब तो चौबीस था, ठीक था, इसीलिए गड़बड़ा जाते हैं लोग, है ना। किसान कुमार समझ में आ रहा ना भैया? चलो तो कोई बात नहीं। इसमें क्या था, क्वेश्चन मार्क का मान निकालना था, बस सिंपल सा था एकदम, बहुत ही सिंपल था, एकदम प्यारा सा था, छोटा सा बच्चा सा। एक क्वेश्चन और मैं कल करवाया था, उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन बाद में, पहले आप कुछ नए सवाल कर लो तब, ठीक है। चलो नए सवाल पे हम लोग चलते हैं। कह रहा कि three x plus seven equal sixteen है तो यक्स का मान बताओ। ये सभी सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछे गए सवाल हैं, ये मत सोचना कि मैं कितना आसान आसान दे रहा हूँ या कैसे दे रहा हूँ, सब पूछे गए सवाल हैं ये, इसी पे आधारित सवाल आते हैं ऐसे ही। Three x plus seven equal sixteen क्या कह रहा है ये, एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। बहुत ही सिंपल है, क्या है, बहुत ही सिंपल है। यहाँ से तीन एक्स बराबर ये सोलह माइनस सात, तो यक्स बराबर सोलह से सात घटाओगे नौ, ये इधर से भाग में जाएगा तो ये हो जाएगा तीन। क्या आएगा, एक्स की वैल्यू थ्री आएगी। कितना आएगा, थ्री आएगा ना। चलो आ, मार्कर मैं एक और ले लेता हूँ, अब बेहतर होगा। तो ये आप कर लिए, क्वेश्चन नंबर हो गया। एक और देखो सातवां नंबर में क्या है आपका, तीसरा नंबर क्वेश्चन होगा, थर्ड नंबर देखो। चलो चलो रेडी हो जाओ।
कितने क्वेश्चन करवाए हमने? दो तीन कितने हुए? अगला लिखो, ये सब बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल है। शायद अभी दो ही हुए ना, तीन हो गए, चलो ठीक है, तीन हो गए ना भाई, दो ये हुए। निम्न में से किसका मान एक है? कह रहा है कि निम्न में किसका मान एक है। देखो इसमें क्या करना है, इसमें ऑप्शन देखना जरूरी है। पहला है zero point four zero four, क्या है भैया? Zero point four zero four into, लिखो आप लोग जल्दी से, इसको मैं लेकर के लिख देता हूँ, ठीक है। संध्या जी आप क्लास देखिए ईमानदारी से, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखो, ऑप्शन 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 ये पहला है, इंटू फोर जीरो फोर्टी और इंटू है इसमें जीरो पॉइंट वन, क्या इसका मान वन होगा? दूसरा ऑप्शन देखो, इसमें से कोई एक ऑप्शन सही होगा भाई। Four zero four upon four point zero four into zero point one. तीसरा ऑप्शन देखो, zero point four zero four upon four zero four into zero point one. और एक चौथा ऑप्शन है, लास्ट ऑप्शन, इसको भी देख लो, इसमें से कौन सा मान वन हो सकता है। आ, आप अगर एक चीज़ ध्यान दोगे तो दशमलव वाला सिस्टम देखो, इसमें कितने कितने अंक पर कहाँ हैं, तब आप समझ जाओगे। इसमें देखो फोर जीरो फोर है, पॉइंट है नहीं। हाँ चलो, कौन सा है ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन है भैया? देखो वन किसमें हो सकता है, अगर हम इसमें गुणा करेंगे, आप देखो यहाँ तीन अंक पर दशमलव है बच्चा, अगर इसका गुणा करोगे तो एक अंक पर ये दशमलव है और एक अंक पर ये है, टोटल दो अंक पर दशमलव होगा, जबकि ऊपर तीन अंक पर है, तो ये एक जैसे नहीं बनेगा, मतलब कटेगा नहीं, नहीं कटेगा तो ये पहला सही नहीं होगा। यहाँ पे देखो दो अंक पर दशमलव है, यहाँ पे एक अंक पर है। बच्चा आप ये यहाँ पे थोड़ा सा देखो सिस्टम, आ, ये ऐसे है ना, भाई सिंपल सी बात है, अगर हम दशमलव को ना देखें, सिर्फ 404 का गुणा करें तो क्या आएगा? हमें पता है ये 404 आएगा, लेकिन दो अंक पे यहाँ दशमलव है और एक अंक पर यहाँ है, टोटल तीन अंक पर दशमलव लग जाएगा, तो कितना आएगा? एक दो तीन, तीन अंक पे दशमलव यहाँ पे हो जाएगा, यानी ऊपर जितना है उतना ही आ जाएगा, फिर कट के वन आ जाएगा ना। बी वाला ऑप्शन राइट होगा। कौन सा? बी। ठीक है, चलें आगे। ब्रिजकांत मिश्रा जी, अर्जुन चौहान, आ रहा ना समझ में भैया? लिख लो जल्दी से, टाइम हो गया काफ़ी ज़्यादा। अगला सवाल पे चलते हैं हम लोग, ध्यान दीजिए, ये सब बड़े ही महत्वपूर्ण सवाल हैं, याद रखना। ये सभी जो भी छात्र अध्यापक भर्ती परीक्षा देना चाहते हैं, TET, C TET, super TET, कुछ भी, उनके लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन मैं इधर साइड में लिखूंगा, जिनको हल करना है वो हल कर ले। हाँ, एक सवाल था जो मैं कल बता दिए थे, लेकिन आज फिर मैं बता दे रहा हूँ। इसको आप देख के मुझे मान बताओ कितना आएगा। चलो, यक्स का मान क्या होगा? X upon eight plus four upon seven, x upon eight plus four upon seven equal कितना है? Fifty three upon fifty six. चलो चलो जल्दी फटाफट रेडी हो जाओ, कितना आएगा इसमें? कोशिश करो आप लोग, कितना आएगा? विवेक पांडे, अर्जुन चौहान जी, ब्रिजकांत मिश्रा, छाप लिए संध्या सिंह, बहुत अच्छी बात है। चलिए तो चलें हम लोग आगे बढ़ें। अच्छा, यहाँ से यक्स बटा आठ इधर कर लो, ये तिरपन बटा छप्पन ऐसे रहने दो, ये इधर से जाएगा फोर अपान सेवन, इधर माइनस में हो जाएगा चूंकि इधर प्लस में है, ये आप सबको पता है। देखो आ गया उत्तर भी संध्या सिंह का, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इनका दोनों का एलसीएम लोगे बच्चा तो फिफ्टी सिक्स आएगा। अब भाई भिन्न हल करना तुम लोग को आता है, मैं भिन्न हल करना भी नहीं बताऊंगा, ठीक है। सात अठे छप्पन ही हो जाएगा बत्तीस। फाइनल में यक्स अपान एट, ए इक्कीस बटा छप्पन आएगा। अरे तिरछा मिर्चा गुणा करोगे तो आठ गुणा इक्कीस वही हो जाएगा छप्पन, आठ सते छप्पन, सात त्रिका इक्कीस, यक्स का वैल्यू तीन आएगा। अब यहाँ पे जीरो लेवल थोड़ी पढ़ाना है कि मैं बताऊं कैसे कट गया वो कैसे कट गया, इतना तो आपको आता ही है, है ना। कोई और मुसीबत है तो बता दो, ठीक है।
चलिए इसको लिख लिया आप लोग, जल्दी करिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, याद रखना। अब आगे क्या करेंगे हम लोग, ध्यान दीजिए आप लोग, कोशिश करिए भाई, कोशिश करने से ही मुश्किल आशा होती है ना। तो ये हो गया, कितने सवाल हो गए आपके? चार पांच हो गए ना, चार हो गए, ईमानदारी से चार। अगला सवाल की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे। हाँ, उसके पहले आप ये बताओ आ, भाई अशफा जी आप बताइए, क्या आपको समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा ना समझ में? अगला क्वेश्चन नंबर मैं देखता हूँ क्या है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इसमें हो जाएगा थर्टीन, क्योंकि मैं सारे क्वेश्चन तो करवाऊंगा नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन करवाऊंगा तो फिर ख़त्म ही ना होगा कभी। अगला लिखो, प्रश्न चिन्ह की जगह पे कौन सी संख्या होगी? आ, लिखो, या फिर ऐसे लिख लो ए, ए की जगह पर क्या होगा, लिखो ए अपान नाइनटीन बराबर सेवेंटी सिक्स अपान ए, तो ए का मान बताओ। चलो भैया रेडी हो जाओ जल्दी से। ये सब यूपी टेट के लिए विशेष महत्वपूर्ण सवाल हैं। हम्म अर्जुन चौहान आ रहा समझ में? चलो बच्चा जल्दी रेडी हो जाओ। इसमें आपको ए का वैल्यू बताना है। देखो मैं ऑप्शन दे दूं, ऑप्शन लिखो, ऑप्शन लिखो। पहला ऑप्शन है उन्नीस, चौंतीस, अड़तीस, सत्तावन। आ रहा किसी का? बुझा रहा है? अच्छा बुझाने दो, ठीक है। देखो इसको यहाँ पे ले आओ पकड़ के, तो ऐसे हो जाएगा ये। हाँ तिरछा गुणा करोगे भाई साहब तो ए का स्क्वायर ये उन्नीस गुणा छिहत्तर हो जाएगा। क्यों यही बनेगा कि कुछ गड़बड़ हो रहा है का? यही बनेगा ना? जल्दी लिखो इसको, फटाफट लिखो, फटाफट लिखो बच्चा। चलो तो अब क्या होगा, इतना कर लिए, चलो देखो हो गया, हल हो गया। ये आंसर कितना आएगा, चार आएगा क्या अड़तीस आएगा? देखते हैं क्या आएगा। देखो ए का स्क्वायर मतलब हमें कुल मिला के इसका वर्गमूल निकालना है। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, उन्नीस गुणा चार लिख सकते हैं ना बच्चा। चार क्या, इसको दो गुणे दो लिख लो भाई, दो गुणे दो लिख लो ना। अब देखो ये हो गया छिहत्तर की जगह पर, उन्नीस दूना अड़तीस दूना छिहत्तर। तो दोनों पक्षों का वर्गमूल करोगे। अब यहाँ पे कोई बेसिक तरीका तो बताना नहीं, इसलिए मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ। तो एक जोड़ा इसमें से निकल जाएगा भाई साहब, एक जोड़ा इसमें से निकल जाएगा बाबू, उन्नीस गुणा दो बराबर अड़तीस आएगा, थर्टी एट आएगा आंसर, थर्टी एट आएगा। जो चार चार बता रहे हो गलत है। और ब्रिजकांत मिश्रा जी बिल्कुल राइट है। अच्छा मुझे ये बताओ, आप लोग सी टेट की पढ़ाई इसमें से कौन कौन कर रहा है? सी टेट, सुपर टेट या टेट है कोई, या सब मैथ सीखने वाले हैं? क्योंकि बहुत से ऐसे छात्र भी हमारी क्लास में होते हैं जो सिर्फ मैथ सीखने के लिए होते हैं, उनको परीक्षा से मतलब नहीं होता है। हाँ सही बोल रहा हूँ ना? चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। आप इसको छाप लिए हो? नहीं छाप लिए तो थोड़ा वीडियो पीछे करो, बताओ। ऋषभ वर्मा, आप pvrstudy इलाहाबाद चैनल देखो बच्चा, Rishabh Verma PVR study Allahabad channel पे प्लेलिस्ट में जाओ तो आपको आपकी काम की क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अ, चलो अगला सवाल नंबर सिक्सटीन क्या है? कह रहा कि पाँच बटा चौदह में से क्या घटाया जाए कि भिन्न सात बटा बयालीस हो जाए। क्वेश्चन नंबर पता नहीं कौन सा है, छः नंबर लिख लो। पाँच बटा चौदह से क्या घटाएं कि सात बटा बयालीस हो जाए? क्या घटाएं कि सात बटा बयालीस हो जाए? देखो आ, सिंपल है, इसमें से क्या घटाएं कि सात बटा बयालीस हो जाए। भाई सिंपल सी है ये बात कि जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि नौ में से क्या घटाएं कि सात हो जाए, इसको तो तुम लोग जल्दी से कर लोगे, एक सेकंड में कर लोगे ना। नौ में से क्या घटाएं कि सात हो जाए, तो कैसे पता चलता है कि दो घटा दें? कैसे आता पता है? हम मान लेते हैं कि यक्स घटा रहे हैं, तो यहाँ से हम माइनस यक्स बराबर सात माइनस नौ करेंगे, तो माइनस का यक्स बराबर माइनस का दो, दोनों तरफ माइनस है, हिसाब बराबर रहेगा, यक्स का मान दो आ जाएगा। यानी हम क्या करेंगे, जो घटाने वाली संख्या उसकी जगह पे हम कुछ मान लेंगे एक। देखो भैया अर्जुन का उत्तर भी आ रहा है, लगता है सब नानी गाँव गया है, नानी के गांव गया है मतलब। हाँ आज सब नानी के गांव गए नहीं है, कुछ तो नानी के नानी उरे गए, क्योंकि नानी के गांव से तो जल्दी आ जाते हैं, लेकिन वो नानी के नानी के यहाँ गए, इसीलिए बहुत कम बच्चे आए ना आज। तो इसको तो कर लोगे ना आप। मान लो इसमें से यक्स घटाएंगे, देखो इसमें ऑप्शन दिए गए, मैं ऑप्शन नहीं दे रहा हूँ आपको। हमने मान लिया कि हम इसमें से यक्स घटाएंगे बच्चा तो सात बटा बयालीस आएगा, आएगा ना भाई साहब। तो ये सात बटा बयालीस और माइनस का पाँच बटा चौदह, चौदह इसका दोनों का एलसीएम करोगे तो फोर्टी टू आएगा। बयालीस से भाग करोगे वही रहेगा, चौदह से भाग करोगे चौदह अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, पाँच तिया पंद्रह। फाइनल में करोगे बच्चा माइनस यक्स बराबर ये माइनस का आठ बटा बयालीस आएगा। यक्स बराबर चार से काटोगे नहीं कटेगा, दो से काटोगे हम्म हाँ दो चौका आठ और दो दूना चार, दो एक कम दो ही। देखो दोनों तरफ माइनस, इस वजह से ये प्लस हो जाएगा, फोर अपॉन ट्वेंटी वन आएगा। आ, देखो इसमें ऑप्शन था क्या? हाँ ऑप्शन था, ठीक है। तो ये हो गया आपका कितना, four upon twenty one. Note कर लो आप सभी। देखो इंटरनेट कल मैं चेंज कर दूंगा, ये इंटरनेट मुझे बहुत हैरान कर दिया एकदम से, ठीक है। हाँ कृष्णा कुमार आज बहुत कम लड़का है, ठीक है कोई बात नहीं, दस बीस लड़के हैं, बहुत अच्छी बात है। अरे यार तुम तो हो ना, बस अपने को देखो, बाकी जाने दो दुनिया जाए भाड़ में। चलो <clears throat> तो ये हो गया सत्रह तेईस छब्बीस। जल्दी फटाफट कुछ और कर लो, कितना बजने वाला है, नौ बजने वाला है, क्योंकि अभी और सब आ जाएंगे ना ढेर सारे लोग। अगला सवाल देखो, दो की घात दो का पावर एन माइनस वन। अगला टाइप का क्वेश्चन नंबर सातवां है शायद ना, सातवां नंबर देखो। हाँ सुकून से तो पढ़ रहे हो, लड़ाई झगड़ा तो नहीं हो रही ना। चलो यदि टू का power two n minus one equal one upon eight की पावर एन माइनस थ्री, ये कितना है भैया, टू एन माइनस वन। ध्यान दीजिए और ध्यान से लिखिए, ठीक है। टू एन माइनस वन है घात ऊपर, एक बटा आठ की घात बराबर है एक बटा आठ, इसकी घातीय का लगा है एन माइनस तीन, कितना है एन माइनस थ्री, ये दिया है। तो कह रहा फिर इसमें एन का मान क्या होगा, what is the value of n. है थोड़ा अजीब सा ना, तो एन का मान बताइए। चलिए कोई बता पाएगा? मजा आ रहा है कृष्णा कुमार जी? बिल्कुल मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। लेकिन अगर आप छोटी क्लास में हैं तो फिर आप यहाँ मजा मत लो, जाके अपनी क्लास पढ़ो। कितना आएगा इसमें, एन का वैल्यू कितना आएगा? देखो सिंपल है, सिंपल तो बहुत कुछ है इसमें, आप लोग ट्राई करो, ऑप्शन ले लो एन का मान में। हाँ ऑप्शन पहला चार है, तीन है, दो है और ये सात है बच्चा। एन का मान इसमें से आप लोग पहले मुझे ऑप्शन में से बताओ, उसके बाद फिर हम आपको बताते हैं। जल्दी करो फटाफट, वेरी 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 फास्ट करो, चलो जल्दी से हो जाओ, करके बताओ। हो गया? किसी का कमेंट नहीं आ रहा है, सब भाग गए का? हाँ ए आ रहा है, चलो ठीक है, जो भी है। संध्या ने कोशिश किया, तुक्का मारा, ठीक है। ये टू की power two n minus one है ना, तो भाई साहब एक बात आप ये समझो कि आठ को आप लिख सकते हो दो का घात तीन, मानते हो कि नहीं? आठ को आप दो का घात तीन लिख सकते हो ना, लिख सकते हो। जल्दी से फट से लिख लो, आठ को दो का घात तीन लिख लो। इसके बाद क्या करोगे आप? इसके बाद आठ को दो घात तीन लिख सकते हो, लेकिन एक बटा आठ को क्या लिखोगे बच्चा? एक बटा आठ को दो घात माइनस तीन लिखोगे। याद रखना, अगर वो बटे में दी गई है संख्या तो माइनस में होगा। तो एक बटा आठ को हम लिख सकते हैं दो घात माइनस तीन, ये माइनस तीन ऐसे ही रहेगा, और इसकी खोपड़ी पे जो है एन माइनस तीन तो पहले से है। कुछ समझ में आया? आया समझ में? आधार आधार बराबर है बच्चा, घातों की तुलना कर लो बाबू। तो two n minus one equal minus तीन एन माइनस तीन, बात बन रही ना। एन का मान निकालना है तो two n minus one equal ये माइनस तीन एन और धन नौ, यहाँ से टू एन धन ये इधर आएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा ना, ये धन नौ और धन एक, तो पाँच यन बराबर दस, तो यन बराबर दो ही। कितना आएगा? यन का वैल्यू टू आएगा। जल्दी छाप लो फटाफट, लिख लो। हाँ लिख लो भाई ब्रिजकांत जी, टाइम ज़्यादा हो रहा है का? नहीं हो रहा है ना टाइम ज़्यादा, चलो ठीक है जल्दी करो। ऋषभ जी कितना आएगा? दो आएगा ना, दो आएगा। कितना हो गया? अभी और भी कुछ सवाल हैं। अगला सवाल बहुत आसान है, वेरी सिंपल है, लिखो। अगला सवाल थोड़ा बड़ा सा है इसलिए मैं इसको आ, किताब से लिखूंगा, आपके किताब में दिया है ये फिलहाल। और ये क्लास स्पेशल रूप से जो टीचर भर्ती परीक्षा देते हैं उनके लिए है, तो अगर आप छोटी क्लास में हैं तो ये आपके काम की क्लास नहीं है। कंपटीशन में है तो आपके लिए है, चाहे कोई भी कंपटीशन है आपका, कुछ भी। क्वेश्चन नंबर आज का सातवां या आठवां कुछ भी होगा, आप आठ नंबर लिख लो। Twenty six point zero zero three, इसको मल्टीपल करोगे thirty seven point nine nine eight, minus है भाई थ्री जीरो नाइन, माइनस क्या है थ्री जीरो नाइन पॉइंट है जीरो वन जीरो, तो बराबर कह रहा है कि क्वेश्चन मार्क। ये पूरी कहानी हल करोगे तो क्या आएगा? चलो रेडी हो जाओ जल्दी से, पूरी कहानी हल करोगे तो क्या आएगा? आ, कृष्णा कुमार जी ठीक है, कोई बात नहीं। आ, संध्या सिंह गलत हो गया तो मुंह काहे को बना रही, गलत हो गया तो गलत हो गया, गलत हो गया तो फिर आएगा। चलो इनको आप लोग हल करो, ट्राई करो, ट्राई करो बच्चे जल्दी जल्दी। देखो गुणा करना तो आपको आता है ना, हल करें फिर। इनको दोनों को गुणा करो, nine eight seven point zero six minus ये three zero nine point zero one zero, ये बराबर क्या है क्वेश्चन मार्क। हमें इसी का मान निकालना है फिलहाल, तो क्वेश्चन मार्क ऐसे लगाते जाओ, कोई बात नहीं है। इसको आप घटाओगे भाई, घटाना जोड़ना तो आपको आता है, गुणा करना इसमें तो कोई बताने वाली बात नहीं कि मैं आपको बता दूं और आप कर लो फटाफट ना। इनका दोनों का आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो seven nine equal zero five ऐसे लगभग आएगा, आएगा ना? हाँ बिल्कुल सही कहा आपने संध्या सिंह, कैलकुलेटर से घटा ली, मुझे पता है। हाँ देखो बच्चा ऑप्शन में छः सौ अस्सी है, छः सौ पचासी है, छः सौ सत्तर है और छः सौ पंचानवे है। तो अब बताओ आप कौन सा ऑप्शन सही करोगे?
कौन सा ऑप्शन सही करोगे पता है? देखो अब आपका ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो कोई उत्तर नहीं आया, लेकिन ये सर्वांगसम है कितने के? 680 के। भाई थोड़ा बहुत अंतर है, नज़दीक है ना 680 के, तो ऐसा नहीं कहोगे इसमें से कौन नहीं है, आप 680 सेलेक्ट कर दोगे, ठीक है। ऐसे एग्जाम में हो सकता है फिर आप कंफ्यूज भी हो सकते हो कि उत्तर तो आ ही नहीं रहा, फिर क्या करेंगे। हाँ, तो ये हो गया आपका। अगले सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी फटाफट कर लें। आ, अगला सवाल 26, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आसान है। चलो चलो रेडी रेडी एंड गो। आप लोग इसको लिख लो जल्दी जल्दी से, फटाफट, देर मत करो। देखिए जोड़ना घटाना आपको आता है, ये सब गुणा कैसे हो गया, घटा कैसे लिया, अगर आपको ये नहीं आ रहा तो आप जीरो लेवल मैथ देखिए, क्योंकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए। मैं यहाँ पे ये नहीं सिखाऊंगा कि गुणा कैसे हो गया फिर इसको <clears throat> घटाया कैसे, ये सब मैं नहीं सिखाऊंगा, ठीक है। ये का का लिख रहे हो यार तुम। अगला क्वेश्चन नंबर 9 डाल दो या कुछ भी डाल दो अपने हिसाब से, जो भी नंबर हो, आप केवल सवाल पे ध्यान दो बस। यक्स की पावर बी अपान यक्स की पावर सी, कोष्ठक बंद है, घात ए है, इसमें बच्चा यक्स की पावर सी अपान यक्स की पावर ए, कोष्ठक बंद है, घात बी है, यक्स का पावर ए अपान यक्स का पावर बी, कोष्ठक बंद है बच्चा, घात सी है। <clears throat> कह रहा इनका मान क्या हो सकता है। पहला ऑप्शन है यक्स की पावर ए धन बी धन सी, एक ऑप्शन जीरो है, एक टी वन है, एक है इनमें से कोई नहीं। पहले आप लोग मुझे नाइन में से ऑप्शन सिलेक्ट करो, बड़ा दमदार सवाल है ये। Super TET, C TET, UP TET सबके लिए ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ये पूछा जा सकता है, मैथमेटिकल ऑपरेशन के अंतर्गत दिया गया है, ऐसे ऑप्शन दिए जाएंगे। इनको फास्ट कैसे करोगे, कोशिश करो बच्चा। देखो भाई देखो, इसमें बहुत कुछ एक समान दिख रहा है, एकदम इक्वल दिख रहा है, तो क्या करोगे आप? कुछ ना करोगे यार, कुछ ना करो, कुछ करो ही ना तुम लोग, केवल गुणा कर लो।
ए का मल्टीपल इसमें करोगे अंदर में तो एक्स का पावर ए बी हो जाएगा, नीचे भाई इसका घात है तो नीचे के लिए भी है, ये ए सी हो जाएगा। इसमें किसी को कोई मुसीबत नहीं ना। ब्रिजकांत मिश्रा जी, कृष्णा कुमार का आ रहा है भाई, सबका लग रहा है गलत है, आ रहा है का नहीं, कुछ लोग का सही है। इसका इसमें गुणा करोगे बच्चा तो एक्स का पावर बी सी हो जाएगा और ये एक्स के पावर ए बी हो जाएगा। इसका गुणा करोगे ए सी एक्स के पावर बी सी, यहाँ से देखो यक्स का बी सी, एक्स का बी सी कट गया, ए बी से बच्चा ए बी कट गया, ए सी से ए सी कट गया, फलाने वन अपान वन आए, one upon one into one upon one बराबर वन अपान वन बराबर वन अपान वन आंसर आया। मतलब फाइनल में वन आ गया, इसको वन कर लो बस। समझ में आया ना कैसे हुआ? देखने में बहुत बड़ा लग रहा था लेकिन हल करने में कितना जल्दी हल हो गया। चलो छाप लो, जल्दी छाप लो। अगले सवाल की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे बोर्ड के सामने बहुत कम जगह है, हाँ तो भैया थोड़ा सा हमें एडजस्टमेंट करना पड़ता है। कुछ सेकंड हम आपके लिए देते हैं लिखने के लिए, बस, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं। हो गया ना। आ, देखो यार कुछ चमक कम आती है क्या क्लास में, मुझे लग रहा है चमक कम आती ना, लाइट कम है या फिर क्या कैसे है, कुछ समझ में कम आ रहा है मुझे। लाइट कम दिखती है क्या आपको क्लास में? लगता है बोर्ड पे कम लाइट है क्या? कुछ ब्लर टाइप का दिखता है, मतलब ऐसा लगता है लाइट कम है ना। आ, लाइटें बहुत सारी जल रही हैं लेकिन कुछ ना कुछ तो है। सब मस्त है। चलो ठीक है, एक सवाल आगे लिखो, एक सवाल आगे लिखो। ये मेरा फोन है वैसे है भाई। अगला सवाल लिखो एक। अब इसको तुम लोग घर से करोगे हाँ? अरे कुछ अपने से भी तो कर लो, इतना देर से मैं लिखा रहा हूँ। चलो लिखो फटाफट लिखो, seven into one upon two question लिखो, seven into one upon two minus, देखो आप लोग लाइव के अलावा वीडियो देख लिया करो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। दो into one upon four divide by ये भी बड़ा ही शानदार सवाल है। चलो minus one upon two into one into one upon two minus one upon three one upon six, और ये ऐसे पूछ रहा है कि क्वेश्चन मार्क का मान क्या होगा। चलो जल्दी से जवाब दो आप लोग, कोशिश करो क्या होगा इसका मान, फटाफट रेडी हो जाओ जल्दी से, कितना आएगा इसका मान, हल करके बताना मुझे, ठीक है। तो मैं क्लास आज की बंद कर रहा हूँ। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके हमें बताइए। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप pvrstudy ऐप में जाएं और वहाँ पे जल्दी से जल्दी कोर्स देखें। आ, बाकी यूट्यूब पे भी आप ऐसे देख सकते हैं, लेकिन यूट्यूब पे फिर आपको कुछ थोड़ा बहुत जो सुविधाएं ऐप में मिलती हैं यहाँ पे नहीं मिलेंगी, ठीक है ना। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी, यूट्यूब में भी देख सकते हैं आप, आ, ऐप में भी देख सकते हैं। बहुत से बच्चे इसको ऐप में देख रहे हैं, बहुत से बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। अभी नौ बजे से अगली लाइव होगी pvrstudy इलाहाबाद चैनल पे, आप लोग आना रात नौ बजे से pvrstudy इलाहाबाद चैनल पे।